Hello friends, Competition Community के CG S I prelims programme में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं Hemant Pradhan. आइए फ्रेंड्स, आज हम स्टार्ट करते हैं CG S I prelims exam को टारगेट करते हुए सामान्य विज्ञान के कुछ और महत्वपूर्ण लेक्चर्स को, जिसमें कि आज हम प्रारंभ करने जा रहे हैं बायोलॉजी के लेक्चर्स नंबर वन से। बायोलॉजी का ये लेक्चर के बाद हम तीन और लेक्चर लेके आएंगे। ओवरऑल चार बायोलॉजी के लेक्चर्स रहेंगे, then after तीन फिजिक्स के लेक्चर्स और तीन हमारे पास केमिस्ट्री के लेक्चर्स होंगे। इसके पहले हमने environment एंड technology के छह महत्वपूर्ण सेशन ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। तो ऐसे स्टूडेंट जो इसे फर्स्ट टाइम वॉच कर रहे हैं और उन सेशन को मिस कर गए हैं तो एक बार ज़रूर वॉच करिएगा, क्योंकि ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। तो सबसे पहले स्क्रीन में देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर वन, आप इसे सॉल्व करने का प्रयास करिए। सुमेलित है, करेक्ट मैच पूछा जा रहा है। इधर दिया हुआ है विटामिन्स, इधर दिया हुआ उसका केमिकल नेम या केमिकल कंपाउंड का नाम, जिसमें कि विटामिन ए, विटामिन ए को क्या कहा जाता है, हमको यहाँ पे करेक्ट मैच ढूंढना है। तो विटामिन ए को क्या कहा जाता है, देखते हैं विटामिन ए को तो रेटिनॉल कहा जाता है, तो पहला ऑप्शन तो गलत हो गया। ठीक, दूसरा यहाँ पे देखते हैं कि विटामिन बी, विटामिन बी को क्या कहा जाता है, विटामिन बी को कहा जाता है थायमिन कहा जाता है, तो ये ऑप्शन भी गलत हो गया। विटामिन सी को क्या कहा जाता है, विटामिन सी को कहा जाता है ascorbic acid. Yes, this is the right answer, यही सबसे सही उत्तर है। और विटामिन डी को क्या कहा जाता है, इसे कहा जाता है कैल्सीफेरॉल। क्या कहा जाता है, कैल्सीफेरॉल कहा जाता है। ठीक है, तो इस प्रकार आप देख रहे हैं क्या ऑप्शन है, इसका सही उत्तर क्या होगा, सी होगा। ठीक है, आई होप ये सभी बातें आपको क्लियर हो गई होंगी। ठीक है, सही मैच ढूंढना था तो विटामिन सी जो है आपका एस्कॉर्बिक एसिड सही मैच है। ठीक, चलिए क्वेश्चन नंबर टू में चलते हैं। नवजात शिशु में लगभग कितनी अस्थियां होती हैं, approximately how many bones are there in a newborn baby. तो जैसे कि हम सभी को पता, पता है हमारे बॉडी में क्या है, टू जीरो सिक्स यानी दो सौ छह हड्डियां होती हैं। लेकिन जब एक नवजात शिशु पैदा होता है, यानी कि एक, एक न्यू बॉर्न बेबी में अगर आप देखते हैं तो उसमें क्या होते हैं, बहुत सारे बोन्स क्या होते हैं, आ, क्या होते हैं वो आपस में जुड़े नहीं होते, तो वो क्या होते हैं, उनकी संख्या ज़्यादा होती है। तो उस समय क्या होती है, तीन सौ इसकी जो है टोटल नंबर्स होती है। तो नवजात शिशु में कितने नंबर्स होते हैं कहा जाएगा, तो तीन सौ होगा, थ्री हंड्रेड होगा। और उसके बाद जैसे जैसे ग्रोथ होने लगता है तो इसके नंबर्स और भी बढ़ते हैं, थ्री, थ्री हंड्रेड से भी बढ़ते हैं। लेकिन जब हम थोड़ा सा ज़्यादा डेवलप हो जाते हैं, यानी कि एक एडल्ट या कह सकते हैं एक यंग एज में आते हैं तो हमारे बॉडी में फाइनली 206 जो है वो परमानेंटली जो है टिल डेथ तक हमारे बॉडी में रहती है। तो 206 एक सामान्य केस में है और यहाँ पे देखा जाएगा अगर अगर न्यू बॉर्न बेबी का कहा जाए तो उस केस में हमारे पास ऑप्शन रहेगा तो 300 आपको टिक करना है। ये बात क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, आभासी फल यानी फॉल्स फ्रूट का उदाहरण है। यहाँ पे फ्रूट को लेकर आपको यहाँ पे समझना होगा क्या-क्या इसमें ऑप्शन दिया हुआ है। फॉल्स फ्रूट है ना, फ्रूट का जनरली जो डेवलपमेंट होता है वो किससे होता है, अंडाशय यानी ओवरी से होता है किसी भी आ, यानी फल फूल वाले पौधों में। तो यहाँ पे आपको देख रहे हैं कि आभासी फल अगर जिसका डेवलपमेंट क्या है ओवरी या अंडाशय से ना हुआ हो बल्कि दूसरे उसके आ, पार्ट से हुआ हो तो उसे हम कहते हैं आभासी फल यानी कि फॉल्स फ्रूट। तो यहाँ पे देखते क्या क्या है। देखिए गुआवा, गुआवा तो एक सरल या सरस प्रकार का फ्रूट है, ठीक है, ये करेक्ट आंसर, मतलब ये अच्छा फल है कह सकते हैं, सरस फल कहते हैं इसे। केला ये भी एक प्रकार का फल है, मैंगो भी एक फल है, लेकिन यहाँ पे जब एप्पल की बात करते हैं तो एप्पल जो है कहाँ से जो है डेवलप होता है, उसके थैलेमस, उसके थैलेमस यानी पुष्पासन से क्या है वो डेवलप होता है। तो इसका आंसर क्या होगा, ये फॉल्स फ्रूट का एग्जाम्पल क्या है, एप्पल है, ठीक है। तो ये बात आपको याद रखना है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, D is the right answer. फलों के मीठे स्वाद का क्या कारण है, the reason of the sweetness, sweet taste of fruit is क्या है, माल्टोज, फ्रक्टोज, लैक्टोज और राइबोज। ठीक है, आप सभी को पता है कि ये सब क्या है, शुगर ही है एक प्रकार के। लेकिन जब भी कोई लाइक का फ्रूट जो है ज़्यादा मीठा लगता है तो वो मीठा लगने का कारण क्या है, यहाँ पे याद रखिएगा हमेशा फ्रुक्टोज होता है, ठीक है, या फ्रक्टोज होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाना चाहिए, बी राइट, इस, बी है इसका करेक्ट आंसर, ठीक है। अक्सर हमको यहाँ पे एक बात समझनी होगी कि ये माल्टोज है, माल्टोज में भी थोड़ा मीठापन आता है। जैसे कि आप रोटी को चबाते हैं तो रोटी को चबाते हैं भी है तो उसमें थोड़ा सा मीठापन आ जाता है, है ना, तो वो माल्टोज के कारण होता है। ग्लूकोज भी मीठा होता है, लेकिन फ्रूट के मीठे के कारण जो होता है वो फ्रक्टोज होता है, ठीक है, याद रखना आप सभी को, ठीक है। आप सभी को पता होगा कि कार्बोहाइड्रेट जो होते हैं पॉलीसैकेराइड, डाइसैकेराइड, मोनोसैकेराइड होते हैं। तो जैसे ग्लूकोज, फ्रक्टोज वगैरह क्या मोनोसैकेराइड है, है ना, जबकि यहाँ पे आप देख रहे हैं स्टार्च वगैरह पॉलीसैकेराइड है। तो जब हमारा बॉडी में हम उसे खाते हैं तो उसका ब्रेकडाउन भी होगा, तो पहले पॉली से डाई, डाई से मोनो होता है, ठीक। तो फिलहाल इसका आंसर तो आपको क्लियर कर दिया मैंने। नाउ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रकाश संश्लेषण में कौन सा प्रकाश सबसे अधिक प्रभावकारी है, which light is most effective on photosynthesis. प्रभावकारी का मतलब यहाँ पे ये समझिए कि जैसे कि फोटोसिंथेसिस होता है तो फोटोसिंथेसिस के लिए जो पिगमेंट रिक्वायर्ड होती है वो होता है, उसका नाम है क्लोरोफिल। तो क्लोरोफिल पत्तियों में पाया जाता है। तो क्लोरोफिल मुख्यतः क्या है, तीन मुख्य प्रकाश को ही ज़्यादातर अवशोषित करते हैं, है ना। एक का नाम है रेड, है ना, हम सीधा सीधा कहते हैं लाल प्रकाश।
लाल प्रकाश होता है। उसके बाद हम देखते हैं, आप देखते हैं ब्लू भी उसे क्या एब्जॉर्ब करता है, और उसके बाद देखते हैं हमारे पास वो है आपका बैंगनी यानी कि वॉयलेट। ठीक, ये तीन चीज़ों को मुख्यतः ये अवशोषित करता है। कौन? क्लोरोफिल। तो इसलिए ज़्यादा प्रभावकारी होगा। तो सबसे ज़्यादा किसमें प्रभावकारी होगा? तो वो होता है रेड। ठीक है, रेड में सबसे ज़्यादा फोटोसिंथेसिस प्रभावकारी होता है क्योंकि क्लोरोफिल ज़्यादा आसानी से एब्जॉर्ब करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखते हैं कि इनमें से सहायक आहार कहा जाता है। Which of the following is called the supportive diet. Supportive diet कहने का मतलब देखिए हमारे शरीर में कि ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए क्या चाहिए, तीन मुख्य पोषक तत्व चाहिए होता है। तीन मुख्य पोषक तत्व में पहला नाम अगर आप कहेंगे कार्बोहाइड्रेट, दूसरा नाम कहेंगे अगर प्रोटीन, और तीसरा नाम कहते हैं आपका फैट। ठीक है, जिसमें कि कार्बोहाइड्रेट से ज़्यादा हमको energy मिलती है, फैट से भी energy मिलती है, लेकिन प्रोटीन क्या करता है, वो body builder of our body है, शरीर का निर्माता है। तो यहाँ पे तीनों क्या है, मुख्य पोषक तत्व हैं। तो तीन मुख्य पोषक तत्व आप लिखिए यहाँ पे क्या क्या। सबसे पहले मैंने कहा था क्या प्रोटीन भी है, फैट भी है, कार्बोहाइड्रेट है। आंसर मिल गया आपको। ये मुख्य पोषक तत्व है, तो सहायक क्या हो जाएगा, विटामिन हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी। तो सिक्स का आंसर क्या है, बी है। आई होप ये बातें सभी क्लियर हो गई। ठीक है, विटामिन्स को फिर फर्दर डिवाइड भी किया जाता है। आपको पता है कुछ ऐसे विटामिन्स होते हैं जो वसा में विलय होते हैं, फैट सॉल्युबल होते हैं, कुछ ऐसे विटामिन्स होते हैं जो वाटर सॉल्युबल यानी कि जल में विलय होते हैं। तो इसे याद करने का तरीका भी याद रखिएगा, हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है। जब भी हमारे पास विटामिन को लेकर कोई क्वेश्चन पूछा जाता है तो विटामिन्स को लेकर दो प्रकार के प्रश्न बहुत सामान्यतः पूछा जाता है। पहला, इसको जो है किसने सबसे पहले क्या किया था, डिस्कवर किया था, खोज की थी, उसका नाम है फंक। ठीक है, फंक नाम के साइंटिस्ट ने। ये दो प्रकार का होता है, ठीक है, दो प्रकार का होता है। इसे हम कहते हैं वसा में विलेय, है ना, वसा में विलेय यानी कि फैट सॉल्युबल, और दूसरा हम कहते हैं ये है आपका जल में विलेय। तो यहाँ पे इसे याद करने का तरीका भी मैं बहुत सरल तरीके से बता देता हूँ, ऑल्दो आप लोग को पता भी होगा। ठीक है, सिंपल सा लिख लीजिएगा, A B C D E और के। ठीक, तो यहाँ पे A B C D E K आपने लिख दिया है ना। यहाँ पे जो सबसे फर्स्ट वाले को सबसे लास्ट में लेकर चले जाइए, तो ये क्या बन गया, आप देख रहे हैं बी सी का एक कपल बन गया और डी ई के ए का एक जो है दो कपल बन गया कह सकते हैं, यानी कि टोटल चार बन गया। ठीक, तो ये जो होता है बी सी, ये होता है आपके जल में विलेय। ठीक है, और ये डे का जो बन रहा है वो है आपका क्या है, फैट यानी कि वसा में विलेय। ठीक है, कई बार एग्जाम हॉल में कंफ्यूजन होता है कि अरे ये फैट ये वाटर में था या ये वाटर में था, तो आप याद रखना विटामिन सी नींबू में होता है और नींबू का रस पानी में आसानी से सॉल्युबल हो जाता है।
तो हम कह सकते हैं कि जल में विलय वाले विटामिन क्या हैं, बी और सी है। इसका कपल तो ये है, बी सी का जोड़ीदार बी है, तो ये जल में विलय है। उसके बाद डी ई के डेका से याद रख लेंगे आप, क्या है, फैट में सॉल्युबल है, ठीक है। तो जब कोई चीज़ खाते हैं हम ना, तो खाने के बाद अगर जल में विलय वाले विटामिन्स होगा तो बॉडी को आसानी से मिल जाता है, लेकिन कुछ ऐसे चीज़ें खाते हैं जैसे विटामिन डी, ई, के और ए वाले, तो आसानी से एब्जॉर्ब तो होता नहीं है, तो वो जाके सीधा हमारे इंटेस्टाइन में, स्मॉल इंटेस्टाइन में वहाँ पे एब्जॉर्ब होता है, वहाँ पे उसका अवशोषण होता है, क्योंकि वसा वहीं पे ही विलय होगा, वहीं पे सॉल्युबल होगा, तो वहीं पे वो विटामिन हमको प्राप्त होगा, ठीक है। ये बात आपको ध्यान रखना है। क्लियर हो गया आप सभी को? तो ये दो बातें आपको ध्यान रखनी है, है ना। कई बार इनसे रिलेटेड इनके सोर्स भी पूछ दिए जाते हैं कि किस विटामिन का, कौन से विटामिन का क्या सोर्स है, समथिंग लाइक दैट। तो चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। बौने पौधों को लंबा करने के लिए कौन सा हार्मोन सहायक है? Which hormone is helpful for the growth of the dwarf plant, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए ऑप्शंस आर एथिलीन। एथिलीन तो फलों के पकाने के लिए, बेसिकली फल के पकने के लिए, राइपनिंग ऑफ फ्रूट्स के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। जिब्रेलिन एंड साइटोकिनिन, याद रखिएगा जिब्रेलिन इसका आंसर है बी, ठीक है। क्यों आंसर है? क्योंकि यही क्या है, यहाँ पे ड्वार्फ पौधों को लंबा करने के लिए ये रिस्पॉन्सिबल होता है, लंबा होता है। अगर हम कोई भी ऐसा पौधा जो जेनेटिकली भी ड्वार्फ है, यानी कि आनुवांशिक रूप से भी बौना है, अगर उसमें जिब्रेलिन हार्मोन का ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ पे सप्लाई करेंगे उस प्लांट में, तो वो क्या है, उसकी ग्रोथ होने लगती है, ठीक है। ये बात ध्यान रखिएगा। साइटोकिनिन भी कुछ मात्रा में शरीर के उसके लंबाई के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, लेकिन कम मात्रा में, और वो तब होती है जब ऑक्सीन मौजूद होगा। तो ऑक्सीन नाम का एक और जो है हार्मोन्स होता है, तो तब ये भी हेल्पफुल होगा, लेकिन सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल होता है क्या है, जिब्रेलिन। तो जिब्रेलिन के बारे में आप ये बात याद रखना, पौधों की लंबाई को वृद्धि करने के लिए क्या है, ये रिस्पॉन्सिबल होता है। इवन एक वर्ड यूज़ किया जाता है, है ना, वो डिफिकल्ट वर्ड है आपके लिए, लेकिन फिर भी याद रख लेना, प्रसुप्ता अवस्था, ठीक है, डॉर्मेंसी पीरियड कहा जाता है। तो डॉर्मेंसी पीरियड मतलब जैसे कि आप घर में कोई चीज़ें रखे हुए हैं, अचानक से उसे क्या करना है, उसे क्या करना, ग्रो करवाना है, कहीं पे आपने बो दिया या समथिंग कर दिया, तो वहाँ जिब्रेलिन हार्मोन का अगर वहाँ पे प्रेजेंस ज़्यादा है तो उसके डॉर्मेंसी पीरियड यानी कि प्रसुप्ता अवस्था मतलब सोई अवस्था टूट जाती है और जल्दी से वो ग्रो करने लगता है, ठीक है। तो मुख्यतः फिलहाल इसका यहाँ पे आंसर यही लिखना है कि जो है बौने पौधों को लंबा करने के लिए यूज़ किया जाता है वो जिब्रेलिन हार्मोन है। लास्ट दिया हुआ इंसुलिन, ये तो मानव हार्मोन है ह्यूमन बॉडी में, है ना। इंसुलिन हार्मोन के कारण जो है बॉडी में ग्लूकोज का लेवल मेंटेन रहता है, इसकी कमी हो जाती है तो उस व्यक्ति को डायबिटीज़ नाम का डिसऑर्डर हो जाता है, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। चलो क्वेश्चन नंबर एट, किसके निम्नलिखित भोजन में से किसके द्वारा प्रति ग्राम सर्वाधिक ऊर्जा प्राप्त होती है, ठीक है, which of the following food provide maximum energy per gram. तो क्या देखते हैं यहाँ पे प्रोटीन है, तो प्रोटीन का काम क्या है, बॉडी बिल्डर, शरीर का निर्माता है, ठीक है, ज़्यादा मात्रा में प्रोटीन है।
आपका वजन जितना है उतना ग्राम चाहिए। मान लो आप 80 केजी के हैं, 70 केजी के हैं, 60 केजी के हैं, 50 केजी के हैं, तो जितने ग्राम, जितने किलोग्राम है उतना ग्राम प्रोटीन आपको चाहिए होता है। ये बॉडी का एक बेसिक जो है आपका रूल है, याद रखना, ठीक है। अब कोई जिम जाते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा प्रोटीन इनटेक लेते हैं तो वो उनके शरीर का जो है डेवलपमेंट ग्रोथ फास्ट हो जाता है, लेकिन वहाँ पे वो एडिशनली जो सप्लीमेंट लेते हैं वो कभी नहीं लेना चाहिए। नेचुरल इज़ ऑलवेज नेचुरल, वो सबसे बेस्ट होता है, ठीक। तो यहाँ पे प्रोटीन, यहाँ पे energy की बात करिए, शरीर का निर्माता है। मैं पहले क्वेश्चन में बताया भी था कि तीन महत्वपूर्ण चीज़ें मुख्य पोषक तत्व, पहला है आपका कार्बोहाइड्रेट, वो वसा के लिए वो क्या है, energy के लिए जरूरत होता है। आपके शरीर का लगभग लगभग 50 से 70% energy हमको किससे मिलनी चाहिए, कार्बोहाइड्रेट से मिलनी चाहिए। उसके बाद बचे हुए क्या है, 20 से 25% क्या है energy किससे मिलनी चाहिए, हमको फैट से मिलनी चाहिए। तो वो दोनों energy के लिए बेसिकली ज़्यादा बने हैं। प्रोटीन का काम है वहाँ शरीर का निर्माण करना, बॉडी का निर्माण करना, ज़्यादा से ज़्यादा सेल इलोंगेशन करना। यहाँ पे हम कह रहे हैं तो प्रोटीन का काम यहाँ पे शरीर, यहाँ पे energy जो है, जब कहीं भी ऐसा होता है कि आपके बॉडी में फैट कम हो गया, कार्बोहाइड्रेट की कमी हो गया, तब प्रोटीन डिकम्पोज होने लगता है, प्रोटीन टूटने लगता है, और उस केस में आप माल न्यूट्रिशन वाले व्यक्ति टाइप से दिखेंगे, ठीक है। यानी कह सकते हैं कि जैसे होते हैं ना कुछ लोग, जो बच्चे लोग है ना, दुनिया में बहुत ज़्यादा भूखमरी है कई जगह, तो वहाँ पे माल न्यूट्रिशन का कहने का मतलब वहाँ पोषक तत्व मिल ही नहीं पा रहा है, तो मुख्य पोषक तत्व नहीं मिल पा रहा है, तो सहायक तो दूर की बात है, है ना। तो वो सर वो बहुत दुबले पतले दिखते रहते हैं, है ना। तो फिलहाल यहाँ पे समझना है, energy की बात की जा रही है, तो energy को लेके मैं इस दोनों को कार्बोहाइड्रेट कह सकता हूँ, किसको, ग्लूकोज सुक्रोज को, क्योंकि मोनो पॉलीसेकेराइड है ना, पॉलीसेकेराइड, डाइसेकेराइड, मोनोसेकेराइड इस प्रकार होते हैं। तो ये दोनों को अगर मैं कहूँ तो ये 4.2 किलो कैलोरी, किलो कैलोरी निकलती है पर ग्राम में, पर ग्राम में यहाँ पे कितनी निकलती है, 4.2 किलो कैलोरी। जब फैट की बात करते हैं तो यही वो है 9.3 किलो कैलोरी कब पर ग्राम में ये निकलती है। तो इसका आंसर क्या होना चाहिए आपको बताएं, बहुत सिंपल है, आंसर होना चाहिए या है वो है फैट, ठीक। ये बात सभी को क्लियर हो गया। तो प्रोटीन शरीर का निर्माता है, ये दोनों को हम कार्बोहाइड्रेट के अंदर कंसीडर कर सकते हैं क्योंकि ये तो मोनोसेकेराइड है, वो डाइसेकेराइड। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि 4.2 कैलोरी निकलती है, और जब बात करते हैं वसा तो 9.3 किलो कैलोरी energy निकलती है। तो D is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि मानव शरीर में श्वेत रक्त कणिकाएं डब्ल्यूबीसी का जीवन काल कितना होता है।
तो इसका आंसर है, याद रखिएगा, D is the right answer, 10 से 13 दिन होता है। कुछ किताबों में 8 दिखा होगा, कुछ में 6 दिखा होगा, तो घबराना बिल्कुल नहीं है। आप, आप 5 से लेके 12-13 का कोई भी रेंज का आंसर आप करेंगे, आपका आंसर गलत नहीं होगा, है ना। हमने यहाँ पे इसे एनसीईआरटी को आधार मानते हुए इसे लिखा है, ठीक है। तो 10 से 12 दिन या 10 से 13 दिन आप लिख सकते हैं, ठीक। ये बात याद रखना। तो डब्ल्यूबीसी यहाँ पे याद रखिएगा क्या के लिए रिस्पॉन्स, उसका जो है जीवन काल होता है वो होता है 10 से 12 दिन। यहाँ पे 120 डेज लिखा, ये आरबीसी का होता है, रेड ब्लड कार्पसल, लाल रक्त कणिकाओं का होता है, ठीक है। ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पपीते में पीले रंग का कारण क्या है? तो पपीते में पीले रंग का कारण जो होता है दो चीज़ों के, के कारण होता है, एक है कैरोटीन और दूसरा जेंथोफिल, दोनों मिलके बनाते हैं कैरिकोजेंथिन। तो कैरिकोजेंथिन, ठीक है, याद रखना, मैंने कहा कैरिका मतलब कैरोटीन से निकला है और जेंथीन, जेंथोफिल से जेंथीन, तो दोनों मिलके कैरिका जेंथीन नाम का एक कंपाउंड यानी यौगिक बनाते हैं। तो ये होता है उसका सही उत्तर है पपीते में पीले रंग का कारण कैरिकोजेंथिन, ठीक। तो ये आंसर है। अब ये कैप्सेसिन, जब मिर्ची खाते हैं तीखा लगता है, तो तीखापन किसके कारण होता है? वो है कैप्सेसिन के कारण होता है। जैसे कि एक लाल मिर्च, लाल मिर्च वो सूखी वाली नहीं, मान लो किसी मिर्च के पेड़ में या आप मार्केट जाते हैं तो लाल मिर्च अगर आपको दिखेगी तो एक कंप्लीट रेड चिली में, जो कि अभी भी उसमें कच्चापन मौजूद है, उसमें विटामिन सी की बहुत ज़्यादा मात्रा होती है। इवन कहा जाता है कि एक red chilli is equal to 1 orange, ठीक है, इतना इक्विवेलेंट दोनों में क्या होता है, विटामिन सी की मात्रा होती है। तो कैप्सेसिन जो होती है ये बेसिकली मिर्च के तीखापन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, वो भी विटामिन सी का एक अच्छा सोर्स है, ठीक। चलिए, लाइकोपिन, लाइकोपिन टमाटर का जो लाल रंग होता है वो जो चमक होती है उसके, वो किसके कारण होती है, लाइकोपिन के कारण होती है। कैरिकोजेंथिन मैंने बताया पपीते के पीले के कारण। और कैरोटीन, कैरोटीन जो होता है बीटा कैरोटीन होता है कैरेट यानी कि गाजर में, ठीक है। तो गाजर भी क्या है, आप एक अच्छा सोर्स है विटामिन्स का, तो ये कैरोटीन है ना, याद रखना। तो इस क्वेश्चन का आंसर तो फिलहाल सी है। नाउ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं कि निश्वसन, निश्वसन मतलब यहाँ पे देख रहे हैं हम अंदर ले रहे हैं, ठीक है, इंस्पिरेशन की बात की जा रही है के समय ग्रहण की गई वायु में ऑक्सीजन का कितना प्रतिशत होता है, what is the percentage of oxygen in the inhaled air at the time of inspiration. तो यहाँ पे दिया हुआ है परसेंटेज, ये एग्जाम में ऑलरेडी पूछा जा चुका है cgpsc में, ये एग्जाम के लिए उतना ही महत्वपूर्ण है। देखते हैं क्या है। तो जब सांस लेते हैं तो बहुत सिंपल सा लॉजिक लगाइए है ना। हम, हमको यहाँ पे पूछा है ऑक्सीजन का कितना प्रतिशत, तो एटमॉस्फेयर में कितना ऑक्सीजन मौजूद है आपको पता है। यहाँ पे अगर इसका कम, इसका जो है परसेंटेज अगर आप लिखा जाए तो इसका परसेंटेज लिखते हैं तो क्या है आपका नाइट्रोजन है कितना है आपका 78.08% या फिर मैं मोटा मोटा कह सकता हूँ 79%, ठीक है। एस सी ई आर टी में लिखेंगे तो 78.0, 79 लिखा है, एन सी ई आर टी में 78.08 लिखा है, दोनों ले सकते हैं, कोई भी आंसर गलत नहीं है, ठीक। अब यहाँ पे ऑक्सीजन ले लेते हैं तो क्या है, कितना है आपका, वो है 21%। तो एटमॉस्फेयर में 21% ही तो अंदर लेंगे ना, तो इसका आंसर क्या होना चाहिए आपका आंसर ये है, इसका क्या है 21%। जो एटमॉस्फेयर में मौजूद है ऑक्सीजन का परसेंटेज, उसी को तो आप इनहेल करेंगे, अंदर लेंगे, है ना। अगर carbon dioxide की बात कर देते हैं तो क्या है 0.03%, है ना, ये आपका आ जाता है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि ये परसेंटेज है, जब सांस लेते हैं तो इतना जो है हमको मिलता है। तो अगर ये मिलता है, ये इंस्पिरेशन है, अंदर ले रहे हैं, तो जब बाहर छोड़ेंगे तो कितना छोड़ेंगे। तो ज-, हमारे बॉडी में नाइट्रोजन को यूज़ करने के लिए कोई सिस्टम नहीं है, तो जितना अंदर लेते हैं उतना बाहर छोड़ देते हैं। तो जितना लिए थे उतना बाहर छोड़ दिए 79%। अब यहाँ पे बात आती है कि जो 21% ऑक्सीजन लिया उसका केवल 4% यूज़ कर पाते हैं, 4% यूज़ कर पाते हैं तो बाहर कितना छोड़ देते हैं 17%, है ना। 17 में 21 में 4 गया तो 17 ही बचा, ठीक है। और ये कहाँ यूज़ कर ली जाती है, ये यूज़ कर ली जाती है कोशिकाओं में, और वहाँ पे वो ऑक्सीजन सी ओ टू में कन्वर्ट हो जाती है। तो उस समय हम बात करते हैं कितना प्रतिशत हम सी ओ टू छोड़ते हैं, 4% छोड़ते हैं। सी ओ टू अंदर लेते हैं 0.03%, लेकिन छोड़ते कितना है 4%। तो ये दोनों चीज़ें आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। चलिए, आप लोग सी जी एस आई के लिए बहुत सारा प्रैक्टिस कर रहे होंगे, तो यहाँ पे आप ही से रिलेटेड एक क्वेश्चन आ गया। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़ने का प्रयास करिए और सॉल्व करने का प्रयास करिए। पीएससी में भी विगत वर्ष पूछा है। अचानक से शारीरिक कार्य अधिक हो जाने पर मांसपेशियों में दर्द होने लगता है, इसका कारण क्या है? Due to the sudden increase in the physical work muscle pain start, the reason for this is, क्या है रीजन? तो ये आपको पहले पीएससी में कैसे पूछा है, इसमें पूछा है कि अनाक्सी श्वसन या एनारोबिक रेस्पिरेशन में क्या बनता है और कितने कार्बन वाला बनता है, पूछ दिया था। तो ग्लूकोज का डिकम्पोज, अ, जो है, अगर आपको एनारोबिक रेस्पिरेशन या अवायवीय श्वसन करते हैं तो 3 कार्बन वाले वो कंपाउंड में बदल जाता है, ठीक है। यहाँ पे उसका आंसर था वो। अब यहाँ पे दूसरे तरीके से पूछा, ये भी पहली बार, पहली बार पूछा नहीं है आपको, कम से कम 2 से 3 बार अलग से एग्जाम में पूछा जा चुका है पीएससी व्यापम में। तो शारीरिक काम जब अधिक हो जाता है, जैसे अचानक आप डे 1, डे 2, डे 3 में जब दौड़े होंगे, उसके बाद आपका हाथ पैर जो है थोड़ा सा उसमें दर्द महसूस हुआ होगा या जकड़ महसूस की गई होगी, या फिर आप बहुत ज़्यादा पेन फील किए होंगे।
तो वास्तव में वो क्या होता है, देखिए एक कोशिका में दो प्रकार का रेस्पिरेशन होता है, एक है वायवीय श्वसन, एक होता अवायवीय श्वसन, एरोबिक रेस्पिरेशन और एनारोबिक रेस्पिरेशन। यहाँ पे रेस्पिरेशन का बिल्कुल मतलब सांस लेना नहीं है, यहाँ पे रेस्पिरेशन का मतलब क्या है, break down, break down of compound या ब्रेक डाउन जिसमें करते हैं, पोषक पदार्थों का ब्रेक डाउन करेंगे तो उससे energy प्राप्त होती है, चाहे वो फैट हो, कार्बोहाइड्रेट हो, है ना, या कुछ दूसरा हो, है ना। तो यहाँ पे बात करते हैं कि जब किसी चीज़ का, है ना, ग्लूकोज का, ग्लूकोज से हमको energy मिलती है, तो ग्लूकोज का जब हम ब्रेक डाउन करते हैं, तो ग्लूकोज का ब्रेक डाउन करते हैं, अगर वो वायवीय श्वसन है, ऑक्सी रेस्पिरेशन है, ऑक्सी श्वसन है, तब तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा energy निकलेगी, 38 एटीपी निकलेगी, 38 एटीपी निकलेगी। लेकिन जब बात करते हैं कि एनारोबिक रेस्पिरेशन, एनारोबिक रेस्पिरेशन मतलब ऑक्सीजन की एब्सेंस में अगर आप उस ग्लूकोज का ब्रेक डाउन करेंगे तो उस ग्लूकोज से कितना मिलना चाहिए था, 38 एटीपी बनना था। अब वहाँ पे ये कब, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में, अगर उस ग्लू-, ग्लूकोज का ऑक्सीजन के एब्सेंस में हम करते हैं तो केवल 2 एटीपी बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे बात ध्यान रखना कि ये जो है ऑक्सीजन की एब्सेंस में है, तो आपको यहाँ पे इस क्वेश्चन को ज़्यादा ट्विस्ट ना करते हुए सीधा-सीधा बताना चाहूँगा कि जब भी हमारे बॉडी में ऑक्सीजन की प्रेजेंस, ऑक्सीजन की एब्सेंस हो जाती है, कमी हो जाती है और ग्लूकोज का लगातार ब्रेक डाउन या टूटना बना रहता है, तो उसमें जहाँ पे हम देख रहे हैं कि उससे energy प्राप्त होनी चाहिए, तो वहाँ पे energy प्राप्त ना हो के हम क्या करते हैं, हमारे पास क्या होती है, वहाँ पे लैक्टिक अम्ल बन जाती है और लैक्टिक अम्ल का थिकनिंग हो जाता है, जमा हो जाता है मांसपेशियों में, और उसके कारण हमको दर्द महसूस होती है, ठीक है। ये बात ध्यान रखना है। तो जहाँ पे हमको ज़्यादा energy निकलनी चाहिए वहाँ पे हमको बहुत कम energy निकल रही है, तो इसका कारण क्या है, इसका आंसर क्या हो जाएगा, लैक्टिक एसिड। तो सी इसका राइट आंसर है, ठीक है। क्या होता है कि मांसपेशियों में लैक्टिक अम्ल का जमा हो जाने के कारण हमारे शरीर, हमारे हमको जो है दर्द महसूस होती है। उसके बाद हम उसे मालिश या दूसरे तरीके से उसे रिलैक्स करते हैं या कुछ समय बाद वो ऑटोमेटिकली रिलैक्स हो जाती है, ठीक है। ऑक्सी श्वसन की क्रिया में कितनी ऊर्जा का उत्पादन होता है, ऑलमोस्ट वही क्वेश्चन आ ही गया। तो ऑक्सी श्वसन यानी कि हम कहते हैं ऑक्सीजन के प्रेजेंस में हम रेस्पिरेशन करते हैं, ब्रेकडाउन ऑफ ग्लूकोज करते हैं, तो उससे निकलती है 38 एटीपी निकलती है, 38 एटीपी निकलती है। तो आपका क्या है, B is the right answer, ठीक। उसके बाद देखिए वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स क्या है, वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स क्या है, यानी कि कृमि रूपी परिशेषिका कहते हैं, ये क्या है। यहाँ पे दिया हुआ ऑप्शन समजात अंग, समरूप अंग, अवशेषी अंग, उपरोक्त सभी, होमोलॉगस, एनालॉगस, वेस्टिजियल और the all of the above.
ठीक है, तो इसका आंसर एक्चुअल में क्या है, अवशेषी अंग है, जो शरीर में सिर्फ अवशेष के रूप में किस, इसका शरीर में कोई काम नहीं है। जैसे कि यहाँ पे अवशेषी अंग को अगर हम अच्छे से एक्सप्लेन करना चाहें तो यहाँ पे वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स यानी कि कृमि रूपी परिशेषिका है, जो मुख्यतः सेल्यूलोज के पाचन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। तो जितने भी शाकाहारी प्राणियों में ये डेवलप होता है, मनुष्य में अवशेषी अंग के रूप में ये मौजूद है क्योंकि मनुष्य के शरीर में सेलुलोज का पाचन नहीं हो पाता। अब यहाँ पे बात समझेंगे तो इसलिए इसे हम कहते हैं केवल एक अंग के रूप में मौजूद है जिसका शरीर में कोई काम नहीं है, ठीक, अवशेषी अंग कहते हैं। कुछ और अवशेषी अंग का उदाहरण अगर हम कहें तो जैसे आपके, आपका कान का पिन्ना, ये जो पिन्ना आप देख रहे हैं इसका भी शरीर में कोई काम नहीं, आप इसे काट के फेंक भी दोगे तो कोई इसका रोल है ही नहीं, सिर्फ एक आपके लिए कहना चाहिए आपकी सुंदरता बढ़ाने के लिए बस वहाँ पे मौजूद है। तो उसे भी हम कर्ण पल्लव या फिर पिन्ना है ना, ईयर पिन्ना जो हम कहते हैं, वो भी क्या है, एक वो एक वेस्टिजियल ऑर्गन है, अवशेषी अंग है, एग्जाम में पूछा जाता है। यहाँ पे दो नाम और है, ये भी इंपॉर्टेंट है, देखिएगा। एक है समजात अंग, है ना, समजात मतलब आप देख रहे हैं होमोलॉगस, जिसकी उत्पत्ति समान लेकिन काम अलग-अलग। जैसे कि हमारे पास हमारे दोनों हाथ, ये देख रहे हैं हमारे, हम लिखने के लिए, खाने के लिए, बहुत सारी चीज़ों के लिए यूज़ कर रहे हैं। तो जैसे हमारी ये दोनों हाथ हैं, इसी प्रकार के इस सेम टाइप का जो एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट हुआ है, भ्रूणी परिवर्धन हुआ है, कुछ और नाम के साथ से कंपेयर करते हैं, जैसे बिल्ली का आग, आगे, आगे वाला दोनों पंजा, तो बिल्ली के आगे जो पंजे हैं या चमगादड़ के दोनों जो उड़ने वाले जो आगे के जो दोनों अग्रपाद है, ठीक है, तो ये दोनों चीज़ें क्या होती हैं, आपके बिल्ली का अग्रपाद या फिर आप कहते हैं कि जो पंजा कहते हैं उसे, या फिर हम कहें कि, अ, जो बैट या चमगादड़ का आगे वाला दोनों हाथ कह सकते हैं, है ना, तो वो जो हैं और मनुष्य का जो हाथ दोनों हैं, इवन घोड़े का भी, घोड़े के जो दोनों आगे के पैर हैं, इन तीनों, ये चारों का जो है आप देख रहे हैं ओरिजिन यानी कि एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट, भ्रूणी परिवर्तन सेम टू सेम हुआ है। लेकिन आप देख रहे हैं हमारा, हमारे हाथ का अलग काम है, बिल्ली के पंजे का अलग काम है, चमगादड़ यानी बैट के दोनों आग, आगे वाले जो पैर का उसको उड़ने में पंख तौर पे वो काम करता है, ठीक है, और इवन आप घोड़ा देख रहे हैं वो आगे दौड़ने के लिए काम करता है, लेकिन सबकी उत्पत्ति समान है, काम अलग-अलग है। तो उत्पत्ति समान, origin is same but function is different is called the homologous, समजात अंग कहते हैं, उत्पत्ति समान काम अलग-अलग। उसका उल्टा देख लो, समरूप अंग। तो समरूप अंग हमको यहाँ पे होता है कि जिसकी उत्पत्ति अलग-अलग हो लेकिन काम सेम होता है, जैसे कि बटरफ्लाई, बटरफ्लाई के दोनों पंख, चिड़िया के पंख, ये दोनों उत्पत्ति अलग-अलग है लेकिन काम दोनों का सेम कर रहा है, ठीक है। और इवन आपके वो बैट या चमगादड़ का भी ले सकते हो, है ना, तीनों की उत्पत्ति अलग-अलग। चमगादड़ के आप जो उड़ता है वो पंख, और आप देख रहे हैं कि तितली बटरफ्लाई का पंख और देख रहे हैं चिड़िया का पंख, तीनों का ओरिजिन अलग अलग है लेकिन काम सेम सेम है। तो हम कहते हैं कि उसे कहते हैं समरूप अंग, है ना, एनालॉगस ऑर्गन। ये बात ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं वहां पे पूर्ण पाचक रस किसे कहा जाता है, which one is called the complete digestive juice. तो कंप्लीट डाइजेस्टिव जूस कहा जाता है। देखिए आपके शरीर में यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है, इसका पूर्ण पाचक रस किसे कहा जाता है, मैं पहले आंसर कर देता हूँ फिर एक्सप्लेनेशन दूंगा। हम यहाँ पे देखते हैं अग्नाशयी रस, पैंक्रियाटिक जूस को कहते हैं हम, क्या कहते हैं, पूर्ण पाचक रस, कंप्लीट डाइजेस्टिव जूस कहते हैं। ठीक है, C is the right answer. कैसे इसका आंसर निकाले थोड़ा देखते हैं। देखिए आमाशय जो रस होती है, पैंक्रियाटिक जूस या gastric juice, sorry gastric juice कहते हैं, आमाशयी रस कहते हैं। ये बेसिकली इसमें के आमाशय में क्या होती है, तीन चीज़ें होती हैं, एक होता है पेप्सिन, दूसरा होता है रेनिन और तीसरा होता है आपका क्या होता है एच सी एल। ठीक है, और वहां पे कुछ म्यूकस होते हैं। तो यहाँ पे डाइजेशन के पॉइंट ऑफ व्यू, डाइजेशन में कौन मदद करता है, एंजाइम मदद करते हैं। तो एच सी एल एंजाइम तो है नहीं, आपके पेप्सिन और रेनिन है। ठीक है, तो यहाँ पे पेप्सिन जो है पेप्सिनोजन को पेप्सिन में तोड़ देता है, है ना, पेप्सिनोजन को तोड़ देता है, वो प्रोटीन का जो है डाइजेशन करता है वो, है ना। रेनिन जो होता है कैसीन प्रोटीन को क्या है आप जो है प्रोटीन पाचन करने में मदद करता है, लेकिन एच सी एल तो प्रोटीन है ही नहीं, एच सी एल तो क्या है आपका एंजाइम है ही नहीं, तो बात वहीं ख़त्म हो जाती है, है ना। अब यकृत रस, यकृत रस में किस, यकृत जो होता है, लीवर जो होता है, वो बाइल जूस को यानी कि पित्त रस को स्रावित करता है, सीक्रेट करता है। उसमें, उसमें वर्णक या पिगमेंट मिलता है, बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन। ध्यान रखिएगा, बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन, जब किसी को आप देखते हैं पीलिया या जॉन्डिस हो जाता है ना, तो यही पिगमेंट बढ़ जाता है, इस कारण जो है बॉडी जो है वो पीला कलर दिखाई देता है। तो वहाँ पे वो क्या करता है, वो बिलीवर्डिन, बिलीवर्डिन क्या करते हैं वो आ, कहना चाहिए बेसिकली जो है आपके वसा, वसा को क्या करते हैं उसका कहते हैं इमल्सिफिकेशन या इमल्सीकरण में मदद करता है। ठीक है, तो फिलहाल हमको उस पर नहीं जाना है। पूर्ण पाचक रस जो है आपका, हमने देखा कि अग्नाशयी रस है, तो क्यों कहते हैं उसे, देखिए अग्नाशयी रस में क्या होता है, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और फैट तीनों को पचाने के लिए पाचक जूस मौजूद होते हैं, एंजाइम मौजूद होते हैं। क्या क्या एंजाइम मौजूद होते हैं तो आप इसे जरूर याद रखें, है ना। ए टी सी एल से याद रखेंगे, ए टी सी एल, ठीक है। यहाँ पे ए का मतलब एमाइलेस, टी का मतलब यहाँ पे क्या है आप देख सकते हैं, टी का मतलब है यहाँ पे ट्रिप्सिन और सी का मतलब काइमोट्रिप्सिन और एल का मतलब लाइपेस। ठीक है, तो मैं लिख देता हूं एमाइलेस, एमाइलेज, दूसरा है क्या है, ट्रिप्सिन। ट्रिप्सिन को कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है क्योंकि अक्सर हम कंफ्यूज करके उसे आमाशय ट्रिक कर देते हैं, स्टमक टिक कर देते हैं, लेकिन वो एक्चुअल में होता कहाँ पे, वहाँ पे निकलता है, दैट इज पैंक्रियाटिक जूस में रहता है वो, है ना, आमाशयी जस रस में, सॉरी अग्नाशयी रस में रहता है। इसके बाद देखते हैं काइमोट्रिप्सिन, काइमोट्रिप्सिन, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं क्या है, लाइपेस, लाइपेज है ये, ठीक। तो ये चारों चीज़ें होती हैं। तो पूर्ण पाचक रस इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ पे प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फैट तीनों को पचाने के लिए सभी चीज़ें मौजूद हैं, इसलिए पूर्ण पाचक रस कहा जाता है। बड़ी आंत में तो पाचन होता ही नहीं है, ठीक है। आपको याद रखना है कि पाचन यानी डाइजेशन जब होता है तो कहाँ से जाता है, आपके माउथ से होते हुए, है ना, माउथ से होते हुए सीधा सीधा इसोफेगस होते हुए आप देखते हैं स्टमक यानी कि आमाशय, आमाशय से इस पे स्मॉल इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन से लार्ज इंटेस्टाइन, ठीक है, इस प्रकार जाता है, है ना। तो यहाँ पे आप बात करते हैं कि जो लार्ज इंटेस्टाइन होता है इसमें पाचन होता ही नहीं, केवल जल वगैरह का अवशोषण होता है, जल और खनिज लवणों का अवशोषण होता है, ठीक है। यहाँ पे मिनरल एंड सॉल्ट का एब्जॉर्प्शन होगा। तो आपको बस ये बात याद रखनी थी। चलिए, पित्त रस का स्रावण कहाँ से होता है, bile juice is secreted by. तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए लीवर, छोटी आंत, पित्ताशय और फ्रॉम द स्टमक यानी कि आमाशय। तो हमको अक्सर ये कंफ्यूजन होता है, इंस्टेंट हम इसे आंसर करने का प्रयास करते हैं, अरे पित्त रस है तो पित्ताशय को टिक करिए, जबकि आंसर वो गलत है। पित्त रस यानी कि बाइल जूस होता है, सिक्रेट कहाँ से होता है, वो लीवर से सिक्रेट होता है, जाके स्टोर होता है आपकी कहाँ पे, पित्ताशय में या गाल ब्लेडर में, ठीक है। तो याद रखना, इसका स्रावण पूछा है तो करेक्ट आंसर क्या होना है, यकृत यानी लीवर। छोटी आंत में बात जाके बाद में खुलेगी जरूर, लेकिन हम यहाँ पे देखेंगे कि वो क्या है आपका यकृत, इसका आंसर है। पित्ताशय में स्टोर होता है, आमाशय इसका आंसर ही नहीं है, ठीक है। ये बात क्लियर हो गया। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। तो चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रक्त समूह की खोज किसने की थी? तो रक्त समूह की खोज किसने की थी? तो याद रखना कि लैंडस्टीनर साहब ने जो है रक्त समूह की खोज की थी, जिसमें हम देखते हैं ए बी है ना, उसके बाद ए बी है ना, उसके बाद ओ या जीरो हम कह देते हैं। तो ये क्या है, ब्लड ग्रुप है, ठीक है। और लैंडस्टीनर प्लस वीनर कह दिया जाए, दोनों नाम कह दिया जाए तो आर एच फैक्टर की खोज उन्होंने की थी, ठीक है। विलियम हार्वे साहब आपको पता है रक्त परिसंचरण की खोज की थी, है ना। यहाँ पे हम कहते हैं ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम का उन्होंने डिस्कवर किया था, तो वो कौन है आपके विलियम हार्वे साहब। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एंटीबॉडी का निर्माण, एंटीबॉडी का निर्माण किससे होता है? तो ऑप्शंस दिए हुए हैं यहाँ पे देखिए, आरबीसी से, लिम्फोसाइट से, प्लेटलेट से, ठीक है। क्या होगा? या ऑल ऑफ द अबव होगा। क्या अभी बहुत सारा मैटर चल रहा है एंटीबॉडी का लेकर, तो एंटीबॉडी आप देखेंगे तो इसका आंसर क्या होगा? लिम्फोसाइट होगा। थोड़ा मैं इसका कंसेप्ट आपको बता देता हूं ताकि कभी-कभार एग्जाम में आपको थोड़ा ट्विस्ट करके भी क्वेश्चन पूछा जाए तो आप आसानी से उसे बना सको। देखिए, जो आप देखते हैं आपके रुधिर के अणु होते हैं, ब्लड सेल्स होते हैं, वो कितने प्रकार के होते हैं? अगर मैं कह दूं ब्लड सेल, रक्त कोशिकाएं या रुधिर अणु कहते हैं, ये क्या होते हैं? या तो ये आरबीसी होता है, या तो ये डब्ल्यूबीसी होता है, या तो ये क्या होता है? प्लेटलेट होता है, प्लेटलेट होता है, ठीक है। तीन चीजें होती हैं, ठीक है। प्लेटलेट को थ्रोम्बोसाइट भी कह देते हैं। तो रेड ब्लड, ब्लड कॉर्पसल, श्वेत रक्त, जो है लाल रक्त कणिकाएं, श्वेत रक्त कणिकाएं और प्लेटलेट या फिर थ्रोम्बोसाइट कहते हैं। ये जो डब्ल्यूबीसी होता है ना, यही क्या होता है, फर्दर दो पार्ट में डिवाइड होता है। दो पार्ट में डिवाइड होता है, एक कहते हैं ए ग्रेन्युलोसाइट अकणिकामय, और दूसरा होता है ग्रेन्युलोसाइट या कणिकामय, ठीक है। ए ग्रेन्युलोसाइट अकणिकामय और ये कणिकामय। तो यहाँ पे इसका रोल आप समझिए, जो ए ग्रेन्युलोसाइट है वो दो प्रकार के फिर से होते हैं, एक का नाम है लिम्फोसाइट और एक का नाम है मोनोसाइट। आपको कह दिया जाए, आपको कह दिया जाए शरीर का सबसे छोटा डब्ल्यूबीसी क्या है, तो वो है लिम्फोसाइट। ये लिम्फोसाइट फर्दर दो प्रकार के होते हैं, मैं यहां पे लिख देता हूं, एक का नाम है टी सेल, एक का नाम है बी सेल, है ना। तो यहीं से तो वो सब चीजें रोल होती हैं। एंटीबॉडी का कहाँ बनता है? इसी लिम्फोसाइट में बनता है, जिसमें दोनों का रोल होता है, टी सेल और बी सेल का, ठीक है। तो यहाँ पे इसके आगे हम मैं अभी डिस्कस नहीं करना चाहता और डिटेल है इसका कंसेप्ट। तो फिलहाल डब्ल्यूबीसी क्या है, ए ग्रेनुलोसाइट और ग्रेनुलोसाइट। और यहाँ पे देखते हैं ए ग्रेनुलोसाइट क्या होता है, वो है लिम्फोसाइट और मोनोसाइट। सबसे छोटा डब्ल्यूबीसी कहा जाए तो लिम्फोसाइट और सबसे बड़ा डब्ल्यूबीसी कहा जाए तो मोनोसाइट, ठीक है। अगर ग्रेनुलोसाइट की बात करते हैं तो यहाँ पे देखते हैं एसिडोफिल्स, बेसोफिल्स और न्यूट्रोफिल्स, ठीक है। एसिडोफिल्स को और क्या कहा दिया जाता है, इओसिनोफिल्स। तो कई बार हम देखते हैं खांसी वगैरह ज़्यादा आती है लगातार, तो ईस्नोफिलिया बढ़ गया है कह देते हैं हम। तो इओसिनोफिल्स की मात्रा बढ़ना या घटना आपको प्रभावित कर रहा है, ठीक है, क्योंकि डब्ल्यूबीसी ऑलरेडी उसे हम शरीर का चौ-, चौकीदार कहते हैं। बाहर से कुछ चीज़ें भी आती हैं तो उसे क्या करता है, उसे एक, एक कहना चाहिए एक पहरेदार के रूप में काम कर, कौन करता है, आपका डब्ल्यूबीसी करता है। लेकिन डब्ल्यूबीसी को डिकोड करोगे तो आपका एग्रेनुलोसाइट, ग्रेनुलोसाइट, जिसमें ग्रेनुलोसाइट, एसिडोफिल, बेसोफिल, न्यूट्रोफिल्स बन गया। एसिडोफिल्स को हम यूसिनोफिल्स भी कहते हैं। उसी प्रकार ए ग्रेनुलोसाइट यानी अकणिका में, अ, जो है, अ, जो होता है डब्ल्यूबीसी, तो उसमें देखते हैं लिम्फोसाइट और मोनोसाइट। लिम्फोसाइट सबसे छोटा, जो फर्दर दो प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती हैं, टी सेल और बी सेल। और मोनोसाइट हम देख रहे हैं ये क्या होता है, सबसे बड़ी जो है आपकी डब्ल्यूबीसी यही है। क्लियर हो गया आप सभी को? तो इसका आंसर ये हो गया। क्लियर हो गया आप सभी को? चलिए अब आज का हम देखते हैं लास्ट स्लाइड। लास्ट स्लाइड यहाँ पे देखिए क्या क्या है दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक पाचक एंजाइम है, और यहाँ पे ऑप्शंस दिए हुए हैं। Trypsin, yes this is the correct answer. ये कहाँ से? स्टमक से निकलता है, स्टमक में मिलता है यानी कि आमाशय में। ट्रिप्सिन अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा, कहाँ पे मिलता है? पेंक्रियास में मिलता है, अग्नाशय में मिलता है, ठीक है। ATCL हमने देखा था, है ना, एमाइलेज, ट्रिप्सिन, काइमोट्रिप्सिन, और हमने देखा था क्या देखा था, लाइपेज देखा था। टाइलिन, टाइलिन जो है उसे एमाइलेज भी कह देते हैं, एक ही नाम है। टाइम, टाइलिन कहो या एमाइलेज करो, एक ही है। आपके मुख में, माउथ में दो प्रकार के एंजाइम पाए जाते हैं, एक का नाम है एमाइलेज या टाइलिन और दूसरा का नाम है लाइसोजाइम, ठीक है। तो ये दोनों चीजें पाई जाती है। तो कुल मिला के इसका आंसर क्या है? D is the right answer. मानव शरीर में यूरिया का निर्माण कहाँ होता है? Where is the urea produce in the human body? कहाँ होता है यूरिया का निर्माण बताओ? तो किडनी, यकृत, छोटी आंत या अग्नाशय में। तो हमेशा आपको याद रखना है लीवर में ही क्या है, यूरिया का निर्माण होता है, है ना। यूरिया का, यूरिया क्या है, एक प्रकार का नाइट्रोजन का कंपाउंड है और यूरिया भी हमारे शरीर के लिए हार्मफुल है, है ना। यूरिया हुआ, अमोनिया हुआ, सब नाइट्रोजन के कंपाउंड है। इसलिए क्या है, जितने भी कशेरुकी यानी कि वर्टिब्रेट्स होते हैं इनमें लीवर पाया ही जाता है, क्योंकि वो क्या करता है, टॉक्सिटी ऑफ फूड को डिटॉक्सिक करता है, यानी कि, अ, जो है भोजन की विषाक्तता को क्या कर देता है, विषाक्त, वि-, विषैलापन को हटा देता है। कैसे हटाएगा? अमोनिया हार्मफुल है, यूरिक एसिड हार्मफुल है, यूरिया हार्मफुल है, यूरिन के तौर पे वही सब तो निकलती है। तो ये बात क्लियर हो गई आप सभी को। तो ये क्या है आपका, आप देख रहे हैं कि यकृत है ना, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, यूरिया का निर्माण कहाँ होता है, यकृत में होता है, ठीक है। किडनी में भाई ब्लड जो है वहाँ पे छनता है, फिल्ट्रेशन होता है, ठीक है। छनता है तो कुछ बड़े-बड़े मॉलिक्यूल से चाय छन्नी में चाय छनती है ना, तो चाय पत्ती ऊपर रुक जाती है और कुछ चीज़ें जो है छनित यानी नीचे जो है उसका कुछ फिल्टर किया हुआ नीचे कुछ चीज़ें निकल जाती हैं, तो वहाँ पे फिल्ट्रेशन में मदद करता है। बोमन संपुट या बोमन कैप्सूल कहते हैं उसे, ठीक है। छोटी आंत बेसिकली डाइजेशन में हेल्प करता है, है ना। अग्नाशय आप देख रहे हैं, अग्नाशय में क्या है, बेसिकली अग्नाशय दोनों ही प्रकार के वहाँ पे एक ग्लैंड के रूप में भी काम करता है। तो वहाँ पे हम देखते हैं एंजाइम भी निकलता है, हार्मोन्स भी निकलता है, ठीक। तो वहाँ पे उसका काम अलग-अलग होता है, बेसिकली डाइजेशन में हेल्प करता है और वहाँ पे निकलने वाले इंसुल उनके निकल हार्मोन्स जैसे कि ग्लूकेगॉन, इंसुलिन वगैरह हार्मोन्स वगैरह, वो बेसिकली आपकी इंसु, अ, हार्मोनल, अ, कार्यों को वो क्या करते हैं, संपादित करते हैं, आगे बढ़ाते हैं। तो फिलहाल इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, बी हो जाएगा। आई होप ये सभी क्वेश्चंस आप समझे होंगे। मैं थोड़ा स्पीड स्लो रखा था ताकि चीज़ों को समझते हुए चलें। नेक्स्ट सेशन में हम कल मिलते हैं कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। तो आज के लिए विदा दीजिए। Thank you so much, have a nice day.